laxman teela जो है ये भगवान राम के छोटे भाई लक्ष्मण जब लंका विजय के उपरांत भगवान आए तो उन्होंने ये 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 स्थान लक्ष्मण जी को दिया तो ये लक्ष्मण किला था। लक्ष्मण जी का बहुत दिव्य किला था और वहाँ
पुराने Lucknow में मौजूद teele wali masjid laxman teela हुआ करती थी, ऐसा Hindu पक्ष का दावा है। रंजना अग्निहोत्री जो इस मामले में पक्षकार है वो हमारे साथ मौजूद है। रंजना जी, आज कोर्ट की हियरिंग भी हुई है, क्या कुछ रहा है उसमें?
देखिए, laxman teela जो है आप कह रहे हैं, ये भगवान राम के छोटे भाई लक्ष्मण जब लंका विजय के उपरांत भगवान आए तो उन्होंने ये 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 स्थान लक्ष्मण जी को दिया तो ये लक्ष्मण किला था। लक्ष्मण जी का बहुत दिव्य किला था और वहाँ पर उन्होंने, क्योंकि लक्ष्मण जी शेषनाग का अवतार हैं, इसलिए उन वहाँ पर उन्होंने शिव जी की स्थापना की थी और वो शिवलिंगम का जो नाम है शेष नागेश टीलेश्वर महादेव नाम है और उसी नाम से मुकदमा है और वो स्थान पूरा तीर्थ स्थान के रूप में है। ये मुकदमा एक सिविल सूट नंबर इक्यानवे दो हज़ार तेरह, दो हज़ार तेरह में फाइल किया गया था। उसके बाद हम लोगों को ये जानकारी हुई कि उस स्थान पर जो धार्मिक चिन्ह है, पाताल कुआं है, सीढ़ियां हैं और जो शिवाला है उसको नष्ट भ्रष्ट किया जा रहा है। उसको लेकर के हमने एक याचिका माननीय उच्च न्यायालय में भी दाखिल की थी। उच्च न्यायालय ने हमको इसमें, हमने जब प्रेयर की थी तो उन्होंने हमको आदेशित किया था या कई डायरेक्शन दिया था कि हम और हरिशंकर जैन दोनों लोग वहाँ पर पुलिस सिक्योरिटी में गए थे, वहाँ पूरा स्पॉट इंस्पेक्शन किया।
laxman teela आपने दौरा किया, विजिट किया कोर्ट के आदेश के बाद?
हाँ बिल्कुल विजिट किया और जिस स्थान को हम आइडेंटिफाई करते थे कि यहाँ पर पाताल कुआं है, उस पाताल कुएं को हमने देखा और हमने नक्शा बनाया और हमने अपना एफिडेविट न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया। नक्शे की कलर प्रति मेरे पास।
अच्छा, इस रिपोर्ट में क्या कुछ था मैम कि क्या वाकई कुछ ऐसी चीजें हैं जो ये प्रमाणित करती हैं कि ये
ये देखिए, इस रिपोर्ट के बाद जो नक्शा बनाया गया था वहाँ पर ये पाताल कुआं मिला।
अच्छा, ये laxman teela पूरा गार्डन है, ये सामने जहां लक्ष्मण की मूर्ति लगाए जाने की बात की जा रही है, ये हिस्सा कहाँ पातल लोग का बताएं
हाँ, ये पूरा गार्डन है। एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। ये ये है पाताल कुआं, चार नंबर है ना, ये पाताल कुआं है, ये तीन नंबर है, ये सीढ़ियाँ हैं और ये ये स्टेयरकेस है और ये जो मंदिर का मंदिर नुमा शिवालय नुमा बना है, ये शिवाला है और ये अभी जीर्ण शीर्ण अवस्था में है। और, और जो धार्मिक चिन्ह है, ये सीढ़ियाँ हैं बहुत पुरानी, जिनको लखौरी ईंटों की कहा जाए और अगर इनकी कार्बन डेटिंग हो तो इनकी प्राचीनता प्रामाणिक हो जाएगी।
तो मतलब ये हिस्सा है जहां मस्जिद बनी हुई है, ये उससे एकदम अलग है।
नहीं, ये मस्जिद के बगल में हिस्सा है, ये पूरा टीला है, ये किला था लक्ष्मण जी का। क्योंकि जो फर्स्ट सेटलमेंट हुआ है उसमें मस्जिद का तो कहीं नाम, जो रेवेन्यू रिकॉर्ड में चढ़ा है फर्स्ट सेटलमेंट में मस्जिद का कहीं नाम निशान नहीं है। मच्छी भवन कहा गया। योगेश प्रवीण जी ने भी अपनी पुस्तक में इसकी कुछ फोटोग्राफ्स भी दिए हुए। ये इन्होंने इस परिसर को पूरा घेर रखा है। ये जब हमने मुकदमा फाइल किया था तो एक यहाँ फेंसिंग लगी हुई थी, इस फेंसिंग को तोड़ करके लोग आते थे, कुएं में कूड़ा भरते थे, जो पाताल कुआं है।
कुआं अभी अवस्था में है, कुआं है,
हाँ अभी है कुआं, अभी अवस्था में है। एएसआई को हमने एप्लीकेशन भी दिया था, कोर्ट ने डायरेक्शन भी दिया था कि एएसआई इसको संरक्षित करे।
कुछ मूर्तियां, कुछ चिन्ह वहां पर मिले मैम जब आपने सर्वे किया?
जब हमने सर्वे किया, मेन चीज़ तो ये पाताल कूप की थी, ये मंदिर शिवाला था, shivling छोटे छोटे टूटे हुए थे, भग्नावेश थे। और जो घाट की तरफ को, जिसको कौंडिल्य ऋषि का आश्रम कहते हैं, इसके पश्चिम में कौंडिल्य ऋषि का आश्रम, पूर्व में कौंडिल्य ऋषि, वर्तमान में कूड़िया घाट कहते हैं। ये गोमती पहले पूर्व में इधर से जाती रही होंगी गोमती माँ। तो ये सब पुराने भग्नावेश आज भी उपस्थित हैं और 2013 में तो स्पष्ट रूप से थे।
तो मैम क्या इन्हें अब नुकसान ना पहुंचे तो इसके लिए कोई व्यवस्था कोर्ट ने की कि इन्हें कोई क्षतिग्रस्त नहीं किया?
कोर्ट ने एएसआई को कहा था और उस समय जो सरकार के वकील थे, तत्कालीन सरकार के, मुलायम सिंह सरकार के वकील थे, उन्होंने ये आश्वासन दिया था कि स्थिति को हम यथास्थिति बनाए रखेंगे।
मैम, कोई ऐतिहासिक साक्ष्य जो आपने कोर्ट में प्रस्तुत किया हो, क्योंकि तमाम बातें कही जा रही हैं, एक लालजी टंडन की पुस्तक का हवाला दिया जा रहा है, लेकिन वो जो उसमें जो बातें कही गई हैं उसका कोई ऐतिहासिक प्रमाण नहीं है, ऐसा मुस्लिम पक्ष के लोग कहते हैं।
देखिए, जो योगेश प्रवीण जी की किताबें हैं, इसके अलावा जो और प्राचीन पांडुलिपियां हैं वो तो ऐतिहासिक तथ्य हैं। दूसरी बात है, जो कानूनी जिनको हम किसी भी तरीके से नकार नहीं सकते हैं, वो सेटलमेंट है। फर्स्ट सेटलमेंट हुआ, सेकंड सेटलमेंट हुआ। फर्स्ट सेटलमेंट में कहीं भी Teele Wali Masjid का नाम नहीं आया और सेकंड सेटलमेंट में भी कहीं Teele wali masjid का नाम laxman tila के ऊपर पूर्व में एक हमने बहुत पहले फ़ोटो देखी थी, लेकिन वो अभी मेरे पास उपलब्ध है, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी ढूंढने। वहाँ पर एक छोटा सी झोंपड़ी टाइप थी जिसमें लक्ष्मण जी का किला था और बाद में जो इतना विकराल रूप दिया गया है वो बाद में दिया गया है।
अच्छा मैम, Lucknow की पहचान लक्ष्मण से जुड़ी है, इसका क्या अगर इतिहास अगर आप बता पाएं कि कब ये लक्ष्मणपुरी से फिर Lucknow हो गया?
देखिए, Lucknow की पहचान बेशक लक्ष्मण जी से ही जुड़ी है, क्योंकि इस नगर को बसाने वाले लक्ष्मण जी ही हैं। भगवान राम ने अपने अपने काल में चारों भाइयों को अपने अपने स्थान दे दिए थे। पूरा अवध क्षेत्र है और ये स्थान लक्ष्मण जी को दिया था। इस स्थान पर लक्ष्मण जी ने अपना किला बनाया था। उनकी कौंडिल्य ऋषि के सानिध्य में सारी चीज़ें हुई थी। और रेवेन्यू रिकॉर्ड में लक्ष्मण Lucknow का नाम अलग अलग स्पेलिंग आती हैं। जो ब्रिटिश पीरियड था उसमें भी स्पेलिंग दूसरी है, उस और जो बाद में आया समय उसमें भी लक्ष स्पेलिंग्स जो दूसरी हैं। समय काल के हिसाब से स्पेलिंग्स बदल बदलती गई, लेकिन प्राचीन गौरव को प्राप्त करने के लिए
क्या ये मुगल पीरियड में बदला या फिर ये ब्रिटिशर्स के दौर में
नहीं, ये मुगल पीरियड में ही Lucknow हो चुका था।
तब से फिर ये Lucknow चला आ रहा है?
हाँ, खाली स्पेलिंग्स बदलती रही और वर्तमान में जो चला आ रहा है तब से यही चला आ रहा है। लेकिन हमें अपनी ऐतिहासिक धरोहरों को, हमें अपने पूर्वजों की परंपराओं को गर्व करने के लिए हमें प्राचीन गौरव को प्राप्त करना होगा।
और इस समय वर्तमान सरकार से मेरा यही निवेदन है कि इसको लक्ष्मणपुर के नाम से, वीरवर लक्ष्मण के नाम से इसके गौरव को पुनः स्थापित किया जाए।
अच्छा मैम, तो इसमें अब आप दोबारा एएसआई की मांग कर रही हैं कि एएसआई इसका सर्वे करे और इनकी प्रामाणिकता कि किस काल में ये चीज़ें हुई हैं, वो जो मंदिर बना हुआ है, जो मूर्तियां हैं।
निश्चित ही जब हमने लोगों ने हम लोगों ने जब इसको जाकर के कोर्ट के आदेश के बाद हमने जब उसको देखा जाकर के, हमने नक्शा बनाया, लेकिन हम कोई ऑफिशियल्स नहीं हैं, हम कोई एएसआई के एक्सपर्ट नहीं हैं, हम खाली वकील हैं, हम देख करके नज, नक्शा नज़री बता सकते हैं। हम उसके और मेरी बात कही हुई बात को उसके समय की प्राचीनता को प्रामाणिक करने के लिए एक कार्बन डेटिंग की आवश्यकता होगी, एक्सपर्ट की आवश्यकता होगी और एएसआई के जो अधिकारी हैं उनकी आवश्यकता होगी। हम खाली एक चीज़ बता सकते हैं कि ये चीज़ ऐसी है, लेकिन कंफर्मेशन तो उन्हों उन्हीं को देनी होगी कि इसकी प्राचीनता कितनी है और इसका पीरियड क्या है, ये क्या चीज़ थी।
क्या अब इस बात की संभावना है कि इन्हें क्षतिग्रस्त किया जा सकता है? जैसे कई जगह याचिकाएं लगी हुई हैं, दावे हैं कि भाई मथुरा में छेड़छाड़ की जा सकती है, तो क्या यहाँ पर ये पॉसिबल नहीं है?
ये छेड़छाड़ को रोकने के लिए ही तो 2013 में एक हमने याचिका आयोजित की थी और अब हम निश्चित ही इस याचिका में माननीय न्यायालय के समक्ष एक दूसरी याचिका लगाने, दूसरी एप्लीकेशन लगाने जा रहे हैं कि जो पूर्व में संरक्षित सुरक्षित किया गया था उसको कड़ी सुरक्षा दी जाए।
तो कड़ी सुरक्षा दिया जाए। मामला कोर्ट में है और एक नक्शा भी कोर्ट के आदेश के बाद रंजना अग्निहोत्री जी ने वहां से बनाया था, जिसमें शिवालय और पाताल लोक जो एक कुएं नुमा शेप में अभी इस वक्त मौजूद है, वो उस नक्शे में शामिल किया गया था। क्या बसन सतदेव सिंह के साथ मनीष यादव, Times Now Navbharat, Lucknow.
खबरों के पीछे की खबर पहुंचाते हैं हम, आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम। टाइम्स नाउ Navbharat को यूट्यूब पर लाइव देखिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाइए।